हाय गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो भी स्टूडेंट्स आप लोग अगर CPL के लिए जाना चाहते हो, commercial pilot license लेना चाहते हो, या आप जो है एयरबस चलाना चाहते हो, जेट पायलट बनना चाहते हो, तो आपको जो है लाइसेंस कैसे मिलेगा उन सारे प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। आपका बेसिक eligibility क्राइटेरिया से लेके Fee स्ट्रक्चर्स एंड कैसे क्या प्रोसेस फॉलो करना है वो सभी चीज़ें बात करना है। सबसे पहले बात करते हैं कि आपका बेसिक eligibility क्राइटेरिया क्या होता है, कैसे फॉलो करोगे और अगर आप कंप्लीट नहीं कर पाते हो eligibility को तो कैसे कंप्लीट करोगे उसके बारे में। तो सबसे जो आपका बेसिक eligibility होता है इस CPL लाइसेंस लेने के लिए, commercial pilot license लेने के लिए, वो ये होता है कि आपका टेन प्लस टू जो होना चाहिए वो इंग्लिश, फिजिक्स और मैथ होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आपने ट्वेल्थ में इंग्लिश तो कॉमन होता है, अगर आपके पास फिजिक्स और मैथमेटिक्स नहीं है या आपने Class टेंथ के बाद से पॉलीटेक्निक कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा है, तो वो भी इंटरमीडिएट के बराबर सर्टिफिकेट होता है, बट आपके पास फिजिक्स और मैथमेटिक्स नहीं होता तो आपको फिजिक्स और मैथमेटिक्स का पेपर देना पड़ता है। तो कॉमर्स से है, ह्यूमैनिटीज़ से है या पॉलिटेक्निक से है, तो आप फिजिक्स और मैथ का पेपर जो है NIOS बोर्ड से कंप्लीट कर सकते हो। NIOS आपको फैसिलिटी देता है कि केवल दो सब्जेक्ट्स में, अगर जैसे मान लो कॉमर्स विथ मैथमेटिक्स थे तो आपको केवल फिजिक्स की जरूरत है तो केवल फिजिक्स के लिए पेपर दे सकते हो। अगर आप ह्यूमैनिटीज़ से थे या पॉलिटेक्निक से थे तो फिजिक्स और मैथमेटिक्स का केवल पेपर दे सकते हो। NIOS जो है इसकी फैसिलिटी देता है। और आप जो है भले टेंथ ट्वेल्थ आपने कभी भी कभी कंप्लीट किया हो, दो साल पहले, चार साल पहले, या आप क्रू मेंबर हो आर्ट्स की वजह से या आप कॉमर्स की वजह से क्रू मेंबर बन चुके हो, अभी ऑलरेडी एविएशन में हो, तो लाइक आप जो है CPL के लिए अगर जाना चाहते हो आप, तो भी आप फिजिक्स और मैथमेटिक्स के लिए जब चाहे अपने हिसाब से पेपर दे सकते हो। तो इसके लिए प्रॉपरली हम लोग गाइड करते हैं। मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ। सबसे पहले क्या होता है कि आपको जो है फिजिक्स और मैथ का NIOS एग्जाम देना होता है। तो NIOS का एग्जाम जब फिजिक्स और मैथमेटिक्स का देते हो ना, तो आपको NIOS जो है केवल उन दो सब्जेक्ट्स के लिए एक मार्कशीट आपको तैयार कर देता है जब आप पास कर लेते हो, तो जितने भी मार्क्स से पास कर रहे हो उसके बाद से वो आप लेके जाते हो DGCA को दिखाते हो, देन वहाँ से आपका जो कंप्यूटर नंबर जनरेट हो जाता है, क्योंकि आपकी eligibility क्राइटेरिया कंप्लीट हो गया होता है, ठीक है। तो अभी बात करते हैं कि अगर आप फिजिक्स और मैथ को कंप्लीट करना है तो कैसे आप जो है टोटल रजिस्ट्रेशन कराओगे, कैसे आपका एग्जाम होता है, क्या-क्या एग्जाम के कंडीशंस होते हैं उसके बाद। NIOS फ्रीक्वेंटली पेपर्स कराया करता है। अगर आप फिजिक्स और मैथ के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो पेपर्स आप अपने डिजायर टाइम के हिसाब से दे सकते हो। अगर आप जैसे मान लो कि ऑन डिमांड में देना चाहते हो, ऑन डिमांड में क्या होता है कि आपको डायरेक्टली पेपर्स अपने डेट के हिसाब से जाके दे सकते हो। जैसे आप वर्किंग है तो आप जो है सेलेक्ट कर सकते हो कि इस दिन को मैं अपनी छुट्टी ले सकता हूँ और इस दिन जाके मैं पेपर दे दूंगा। तो उस केस में जो है ऑन डिमांड में आप अप्लाई कर सकते हो। ऑन डिमांड का एग्जाम जो है दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा इस बार और ऑलमोस्ट तीन मंथ तक चलेगा। अगर आप पब्लिक एग्जाम में देना चाहते हो जहाँ पे पेपर थोड़ा सा आसान होता है और प्रोसेस थोड़ा सा चीज़ें मतलब आपको वहाँ पे बेनिफिट मिल जाता है, असाइनमेंट्स के मार्क्स अलग से मिल जाते हैं, तो ओवरऑल परसेंटेज भी बूस्ट हो जाता है। तो इसके लिए अक्टूबर में आपका जो है एग्ज़ाम होता है।
इसमें हम लोग प्रॉपरली आपको गाइड कर देंगे कि आपको कब एग्जाम देना चाहिए, कब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा फिजिक्स और मैथ का प्रिपरेशन जो आप करना स्टार्ट करोगे, एंड स्टडी मटेरियल्स ऑल, और आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस भी, मतलब आपको कुछ नहीं करना है पढ़ने के अलावा एंड एग्जाम देने के अलावा, वो सारा प्रोसेस हम लोग करते हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है, ये जो नंबर आ रहा है इस पर आपको व्हाट्सअप करना है, कॉन्टैक्ट कर सकते हो, यहाँ पे टीम आपको रिस्पॉन्स करेंगे एंड सारा प्रोसेस आपको समझा देंगे। आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स देना पड़ेगा एंड सारा डॉक्यूमेंट्स लेने के बाद से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस भी कंप्लीट करेंगे। माइनर से चार्जेस लगते हैं, बहुत ही कम खर्चों में आपका सारा चीज़ें हम कंप्लीट करा देते हैं। इनकेस अगर हम लोग अनरीचेबल हैं, व्हाट्सअप पे आपको रिस्पॉन्स नहीं मिल पा रहा है, तो आप DOON WINNER पे जाके ज्वाइन कर सकते हो। DOON winner dot in website है हमारा, सिंपली गूगल पे सर्च करोगे W W dot Doon winner dot in, वहाँ पे जाके सर्च करोगे, वहाँ पे ज्वाइन बटन पे क्लिक करोगे, एक छोटा सा अमाउंट पे करना पड़ता है एंड then उसके बाद से मैं आपको अपने साइड से कॉल कर लेता हूँ और सारा प्रोसेस मैं खुद ही समझा देता हूँ आपको कि कैसे कैसे आप जो है इस एलिजिबिलिटी या फिजिक्स और मैथ के लिए आप जाना चाहते हो तो कैसे प्रिपरेशन होनी है, कैसे कैसे सारा चीज़ें कंप्लीट करना है। तो सारे चीज़ों के लिए हम लोग आपको गाइड करते हैं। क्यों आपको CPL चूज़ करना चाहिए, जैसे कि आपको पता है कि इंडिया का जो है हाईली पेड जॉब ये होता है, मतलब इसकी सैलरी काफ़ी हाई होती है और जैसे जैसे आपको ये एक्सपीरियंस बढ़ती जाती है सैलरी आपकी बढ़ती जाती है एंड साथ में आपको सोसाइटल स्टेटस काफ़ी अच्छा मिलता है। आप ये एक बहुत ही स्टीम्ड जॉब होता है, तो आपको इज्जत शोहरत सारा चीज़ यहाँ से मिल रहा है एंड साथ में आप दुनिया घूमने का मौका भी मिल जाता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में। साथ में जहाँ पे भी आप जाते हो स्टेइंग वगैरह सारा चीज़ें आपकी कंपनी संभाल रही होती है। अब बात करते हैं अगर आपने commercial pilot license ले लिया तो क्या गारंटी है कि आपको जॉब मिलेगा ही मिलेगा या आपकी एम्प्लॉयबिलिटी की पॉसिबिलिटीज़ कितनी है, उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो इंडिया में अगर देखा जाए तो जिस तरीके से एयर फेयर का रेट जो है सस्ते होते जा रहे हैं, लोग जो है ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं फ्लाई करना और लाइक जो भी डेस्टिनेशन उनको कंप्लीट करना पड़ता है वो आजकल प्लेन से ही कंप्लीट करना सोच रहे हैं। तो इसके इस केस में क्योंकि अभी जो है आप एयर ट्रैफिक के बारे में देख रहे हो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं और लोग जो है ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं फ्लाई करना, तो इस केस में जो है पायलट की जो है रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है और ये देखा जा रहा है कि अगले आने वाले पाँच सालों में दस सालों में लाखों में जॉब्स होने वाली हैं पायलट में। तो ये बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने वाला एक सेक्टर है जहाँ पे आपको जो है अभी से प्रिपेयर होना चाहिए। तो आप भी को जब अगर अभी स्टार्ट करते हो तो आपको ज़्यादा जल्दी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकता है। एक और प्रोसेस होता है, मतलब आप जो है क्योंकि ट्रेनिंग की फ़ीस काफ़ी ज़्यादा होती है तो ट्रेनिंग से पहले जो है डीजीसीए के कुछ रिक्वायरमेंट्स होते हैं, तो आप जो है मेडिकली फिट होने चाहिए इसके लिए। तो आप सबसे पहले मेडिकल सर्टिफिकेट्स अपना ग्रैब करोगे, मतलब आप अपने आप को मेक श्योर करोगे कि लाइक मैं ट्रेनिंग के लिए जा सकता हूँ। ऐसा नहीं कि पहले ही आप ट्रेनिंग के लिए जाओगे। और वैसे भी आप जब ट्रेनिंग स्कूल के लिए जाते हो, फ्लाइंग स्कूल के लिए जाते हो, तो वो लोग खुद ही बता देते हैं कि ये चीज़ें पहले प्रोसेस करो। तो आपको मेडिकल सर्टिफिकेट्स पहले ज़रूरी होता है एंड then आपका सारा डॉक्यूमेंटेशन जो बेसिक eligibility क्राइटेरिया है ये सब कंप्लीट करने के बाद से आपको जो है अपना कंप्यूटर नंबर जनरेट कराना पड़ता है कि लाइक आप जो है CPL का लाइसेंस लेने के लिए एलिजिबल हो चुके हो, ठीक है। जैसे ही आपका ट्रेनिंग कंप्लीट होता है, टू और दो सौ घंटे का आप फ्लाइंग कंप्लीट कर लेते हो, तो उसके बाद से आप इसमें जा सकते हो, ठीक है। अभी बात करते हैं एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए, तो फ्लाइंग स्कूल में आप डायरेक्टली एडमिशन भी हो जाते हैं। कुछ बहुत सारे हैं जो आपका फ्लाइंग ट्रेनिंग कराते हैं, मतलब आपका पायलट की ट्रेनिंग करा रहे हैं वो डायरेक्ट वहाँ पे एडमिशन हो जाता है जाते हो तो। बट I जी का जो है एंट्रेंस एग्जाम भी होता है, तो आप एंट्रेंस एग्जाम भी दे सकते हो और इसके थ्रू भी जा सकते हो। अगर अप्रोक्स फीस देखा जाए पायलट ट्रेनिंग का तो इंडिया में अराउंड फोर्टी लैक्स के आसपास जाता है, और फॉरेन में भी आते हो तो अराउंड ऑफ यही हो जाता है आपका स्टेइंग वगैरह का कॉस्ट लेके। ज़्यादातर स्टूडेंट्स प्रेफर करते हैं कि वो फॉरेन जाके अपना ट्रेनिंग कंप्लीट करें एंड वहाँ से कंप्लीट करने के बाद से यहाँ पे ही आके लाइसेंस ले लें डीजीसीए से। तो इस तरीके से आपका सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। और आपको कंप्लीट डिटेल्स में कोई वीडियो चाहिए CPL लाइसेंस को ग्रैब करने के पीछे, या कैसे आप एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करोगे एंड क्या क्या और प्रोसेसेस होते हैं जो हमने स्किप किया इसमें, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं उसके ऊपर भी वीडियो आपको सिंपली एक्सप्लेन कर दूंगा। ठीक है, अगर आप किसी भी केस में आपका eligibility क्राइटेरिया कंप्लीट नहीं हो पाता है तो आप जो नंबर दिए गए हैं यहाँ पे रीच कर सकते हो, आपको सारा डिटेल्स प्रोवाइड कर दिया जाएगा कि कैसे आप eligibility क्राइटेरिया कंप्लीट करोगे या आपको कंप्यूटर नंबर कैसे जनरेट कराना है, उसमें भी आपको सपोर्ट मिल जाएगा। ठीक है, होपिंग that आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much.